Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, अगर आपके पास Automobile व्हीकल है, Bike, Car, Scooter या दूसरी कोई भी गाड़ी है, तो आपने इंजन से जुड़ा हुआ एक टर्म जरूर से सुना होगा, Engine Seize हो गया है। तो आगे इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि इंजन के सीज होने का क्या मतलब होता है और किन किन कारणों से किसी भी गाड़ी का Engine Seize हो सकता है। तो वीडियो को पूरा देखें और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। फ्रेंड्स, टॉपिक में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपके पास Car है या फिर आप Car वर्कशॉप के ओनर है तो आपके पास OBD यानी कि ऑन बोर्ड डायग्नोस्टिक्स Scanner जरूर से होना चाहिए और इसके लिए बेस्ट रहेगा आपके लिए CaRPM Garage Pro OBD scanner. Just इस OBD Scanner को Car के OBD पोर्ट में लगाना है। उसके बाद आप गैरेज प्रो ऐप के हेल्प से Car के अलग अलग मॉड्यूल्स जैसे कि ABS, ADM, airbag, auxiliary power, BCM, CNG, EPS, engine, engine auto start stop, instrument cluster, TPMS, transmission और भी सारे मॉड्यूल्स को आसानी से स्कैन कर सकते हैं। स्कैनिंग के बाद आपको यह मालूम चल जाएगा कि Car के किस मॉड्यूल में प्रॉब्लम है, किस वजह से प्रॉब्लम है और इसे कैसे ठीक किया जा सकता है। इसका डिटेल रिपोर्ट आपको ऐप में और मेल में भी मिल जाएगा। इस OBD Scanner का आपको तीन वेरिएंट मिल जाएगा। पहला वेरिएंट जिसका प्राइस पैंतीस सौ रुपए है, इससे आप दो Car को अनलिमिटेड बार स्कैन कर सकते हो। दूसरा वेरिएंट जिसका प्राइस नौ हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए है, इससे आप अनलिमिटेड Car को अनलिमिटेड टाइम स्कैन कर सकते हो। और तीसरा वेरिएंट जिसका दाम सत्रह हजार पांच सौ रुपए है, इससे भी आप अनलिमिटेड Car को अनलिमिटेड बार स्कैन कर सकते हैं। साथ ही इस वेरिएंट में आपको एडवांस फीचर्स भी देखने को मिल जाएंगे। फ्रेंड्स, सत्रह से उन्नीस मार्च तक गैरेज प्रो के ऑफिशियल वेबसाइट पर सेल है, जहां पे अगर HMARCHSALE इस कोड को यूज करने पे आपको सारे ही प्रोडक्ट्स पर दस परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। ऐप का लिंक और वेबसाइट का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। साथ ही इस प्रोडक्ट के ऊपर में मैंने डिटेल वीडियो बनाया, उसका लिंक भी मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। चलिए अब मैं आपको बताता हूं कि Engine Seize हो गया है, इसका क्या मतलब होता है। बहुत ही आसान लफ्जों में आपको समझाता हूं। देखिए, इंजन के जितने भी मूविंग पार्ट्स होते हैं, हर एक पार्ट का एक सर्टेन मूवमेंट होता है। जैसे कि क्रैंकशाफ्ट का ही देख लो आप, क्रैंकशाफ्ट का रोटेशन होता है, जिसके वजह से जो piston है इसका रेसिप्रोकेटिंग मोशन यानी कि अप डाउन मूवमेंट होता है। साथ ही ये जो कैम शाफ्ट है इसका भी रोटेशन होता है और इसके रोटेशन के वजह से आप जो सिलेंडर हेड मैं आपको दिखाना चाहूंगा, ये जो आप इनटेक एग्जॉस्ट वाल्व देख रहे हो, इन ये जो वाल्व है वो ओपन और क्लोज होते हैं। तो इस तरह से इंजन के जो अलग अलग पार्ट्स है इनका सिंक्रोनाइज्ड वे में काम होता है, ये आपस में तालमेल बिठाकर काम करते हैं, जिससे कि इंजन पावर प्रोड्यूस करता है। लेकिन जब किसी भी गाड़ी का Engine Seize हो जाता है तो इन पार्ट्स का जो मूवमेंट है वो ब्लॉक हो जाता है। रोटेशन हो या मोशन हो, ये सब कुछ ब्लॉक हो जाता है, जाम हो जाता है, बिल्कुल ये पार्ट्स मूव नहीं कर पाते हैं, जिसे हम लोग कहते हैं कि Engine Seize कर गया है। और मैक्सिमम केसेस में नाइंटी परसेंट केसेस में जब Engine Seize होता है तो उस टाइम पे ये होता है कि आप यहां पे देख रहे हो सिलेंडर, इस सिलेंडर के अंदर में ये जो piston है, मैं आपको दिखाना चाहूंगा, ये जो piston है इस piston का अप डाउन मूवमेंट होता है। लेकिन जब Engine Seize कर जाता है तो मैक्सिमम केसेस में ये जो piston है वो इस जो हमारा सिलेंडर है इसके अंदर में ब्लॉक हो जाता है, फंस जाता है, एक तरह से हम लोग बोल सकते हैं कि वेल्डेड हो जाता है, पूरी तरह से जाम हो जाता है ये piston.
और इस वजह से इंजन स्टार्ट नहीं होता है, किसी भी पार्ट का मूवमेंट नहीं होता है। तो ये हो गया इंजन का सीज हो जाना। लेकिन अब सवाल है कि इंजन सीज किन किन कारणों से होता है। मैं आपको बताना चाहूंगा, पहला और मेन कारण जो है वो है इंजन ऑयल। देखिए, अगर कभी ऐसा हो जाए कि आपकी गाड़ी के इंजन के अंदर में इंजन ऑयल है बिल्कुल खत्म हो जाए, लीकेज की वजह से किसी वजह से बिल्कुल खत्म हो जाए और आप अपनी गाड़ी को चला दो, इंजन स्टार्ट हो जाएगा, आपकी गाड़ी चल भी जाएगी, लेकिन कुछ समय में ही आपका जो गाड़ी का इंजन है वो सीज कर जाता है। लेकिन दूसरा इंपॉर्टेंट जो रिलेटेड रिलेशन इंजन ऑयल का ही है वो ये है कि मैं आपको बताना चाहूंगा, सबसे पहले तो मैं आपको ये क्लियर कर दूं कि जो इंजन ऑयल जिसे बहुत से लोग मोबिल कहते हैं, उसका काम ये होता है कि इंजन के जितने भी पार्ट्स हैं उन सारे ही पार्ट्स को वो लुब्रिकेट करता है, क्लीन करता है, कूल करता है, ठंडा करता है, इन पार्ट्स का फ्रिक्शन यानी घर्षण से बचाता है, इन पार्ट्स को वेयर एंड टीयर यानी कि घिसने से भी इंजन ऑयल बचाता है। और हर एक इंजन में, हर एक इंजन की कैपेसिटी के हिसाब से 500 सीसी हो, 1000 सीसी हो, 1500 सीसी हो, तो इंजन ऑयल के जो क्वांटिटी का रिक्वायरमेंट होता है वो भी अलग-अलग होता है और एक मिनिमम लेवल भी सेट होता है। अगर कभी किसी भी वजह से, लीकेज वगैरह की वजह से या बहुत समय से अगर हम लोग इंजन ऑयल को चेंज नहीं किए उस वजह से भी इंजन ऑयल जो है वो मिनिमम लेवल से कम में आ जाता है, तो उस टाइम पर अगर आप अपनी गाड़ी को चलाते हो तो उस टाइम पर दिक्कत यह आता है कि इंजन के जितने भी पार्ट्स है वो बहुत ज़्यादा गर्म होने लगते हैं, ओवर हीटिंग का इशू आने लगता है। और ये जो मेटल्स है इनका एक टेंडेंसी कि अगर ये बहुत ज़्यादा ओवर हीट हो जाए तो ये स्लाइटली, बहुत ही कम, हम अपने आंखों से नहीं देख सकते हैं, लेकिन स्लाइटली ये एक्सपैंड करने लगते हैं, ठीक है, इनका साइज थोड़ा सा बढ़ जाता है। अगर एक्सपेंशन हो जाए ओवर हीटिंग के वजह से तो फिर उस टाइम पे भी इंजन सीज कर जाता है अगर इंजन ऑयल कम हो। साथ ही एक और जो प्रॉब्लम है जो ओवर हीटिंग वजह से आता है वो ये है, अगर आपकी गाड़ी में कूलेंट का यूज किया गया और अगर कूलेंट का भी लीकेज हो जाए, कूलेंट का भी जो लेवल है वो कम हो जाए, तो उस वजह से भी जो इंजन है उसमें ओवर हीटिंग का प्रॉब्लम आ जाता है और इंजन सीज का केस देखने को मिल जाता है। तो आपको इंजन ऑयल और कूलेंट का खास ख्याल रखना है, हमेशा चेक करते रहना चाहिए और आपको हमेशा ये कोशिश करना चाहिए कि इंजन के अंदर में हमेशा सही ग्रेड में सही क्वांटिटी और सही क्वालिटी का इंजन ऑयल अवेलेबल हो। अगर आप इस चीज को इंश्योर करते हो तो आपकी गाड़ी का इंजन सीज नहीं होगा। एक और जो प्रॉब्लम आता है वो है मैकेनिकल फेलियर। कई बार क्या होता है, देखिए इंजन के जो पार्ट्स, जैसे कि आप यहां पे देख रहे हो टाइमिंग चेन देख लो, या टाइमिंग बेल्ट हो गया, या फिर हमारा कनेक्टिंग रॉड ही हो गया, या फिर जो पिस्टन रिंग होता है, या फिर जो क्रैंकशाफ्ट का बेयरिंग है, अगर ये इनमें मैकेनिकल फेलियर आ जाए, किसी वजह से भी ये टूट जाए, ठीक है, इनमें क्रैक्स वगैरह आ जाए, तो उस टाइम पे भी इंजन के सीज होने का चांसेस जो है वो बढ़ जाता है। और अगर मैकेनिकल फेलियर को आपको रोकना है तो उस टाइम पे भी आपको यही कोशिश करना चाहिए कि इनका लुब्रिकेशन सही से आप होने दें, और सही से तभी होगा जब इंजन के अंदर में सही इंजन ऑयल अवेलेबल होगा। अगला जो पॉइंट है वो ये है हाइड्रोस्टैटिक लॉक। देखिए कई बार क्या होता है कि गलती से ना चाहते हुए भी जो हमारा इंजन का सिलेंडर है इसके अंदर में पानी चला जाता है। अब देखिए जो पेट्रोल और डीजल होता है वो कंप्रेसेबल होता है, उसे हम लोग कंप्रेस कर सकते हैं, लेकिन वाटर कंप्रेसेबल नहीं होता। अगर पानी चला जाए, पिस्टन का मूवमेंट जब इसके अंदर में होगा तो फिर उस टाइम में नुकसान ये होता है कि पिस्टन वाटर को, पानी को जो कंप्रेस नहीं कर पाता है और ये जो हमारा कनेक्टिंग रॉड है ये बेंड हो जाता है, ठीक है, कई बार ये टेढ़ा हो जाता है और उस वजह से भी Engine Seize कर जाता है। तो पानी जाने से भी Engine Seize हो सकता है। और जो अगला पॉइंट है वो है कि बहुत समय तक अगर हम अपने Bike, Car, Scooter या किसी भी गाड़ी को स्टैंडिंग पोजीशन पे छोड़ देते हैं, उस टाइम पे क्या होता है कि जो इंजन ऑयल है वो सारा ड्रेन होकर नीचे सम्प में आ जाता है। ये जो पार्ट्स है वो पूरे सूखे सूखे से हो जाते हैं, इनमें रस्टिंग का चांसेस जो है, कॉरोजन का, जंग लगने का चांसेस जो है वो बढ़ जाता है, क्योंकि ये ड्राई हो जाते हैं, ये सूख जाते हैं। और अगर देखिए वैसे लॉक नहीं होगा, लेकिन बहुत लंबे समय बाद आपने क्या किया कि गाड़ी के इंजन को स्टार्ट किया और उसे तुरंत चलाना शुरू कर दिया, ठीक है, इंजन ऑयल या तो कम हो गया है या तो ना के बराबर हो गया है, तो फिर भी इंजन जो है वो सीज हो जाता है। तो ये भी एक कारण है जिसके वजह से Engine Seize होता है। तो फ्रेंड्स I am sure इस वीडियो में जो मैंने आपको जानकारी दी है उससे आप ये समझ गए होंगे कि Engine Seize होने का क्या मतलब होता है और किन किन कारणों से Engine Seize होता है। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले। मिलता है अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.